Combination of resistances, प्रतिरोधों का संयोजन। कोई भी एलिमेंट है उसको हम सर्किट में किस तरीके से लगाते हैं। पहला ए एंड बी, मान लो दो सिरे हैं इसके, there are two terminals A and B, and second resistance A and B, उसके भी दो टर्मिनल्स हैं, say it is A dash and B dash. We can connect end to end, means A is connected with A dash, B is connected with B dash, like this. इस तरीके से अगर हम कनेक्ट करते हैं ए और B, and for second A dash and B dash they are directly connected end to end, this तरह। इसको बोलते हैं parallel combination. This is called parallel, समानांतर संयोजन, समानांतर संयोजन। ओके, एंड सेकंड हम ए एंड बी दूसरे के साथ ए डैश से कनेक्ट कर दें ये, और फिर इसी को आगे बढ़ाते चले जाएं। This type of combination is called series combination, इसको बोला जाता है श्रेणी संयोजन। So two resistances, three resistances, four resistances अगर एंड टू एंड कनेक्टेड है पैरेलल हो जाएगा, और एक के बाद एक के बाद एक कनेक्टेड है, it is called series combination. याद करिए जब कोई त्यौहार आता है, दीपावली वगैरह आता है, तो हम घर में सीरीज लगाते हैं। एक्चुअली में उसका नाम सीरीज इसलिए पड़ा क्योंकि एक बल्ब उसमें होता है, उसके बाद फिर दूसरा बल्ब होता है, फिर ये तीसरा बल्ब होता है, फिर चौथा बल्ब होता है, फिर पांचवा बल्ब होता है। इस तरह से एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद बल्ब्स कनेक्टेड होते हैं। It is called series. Series मतलब श्रेणी में जुड़े हुए हैं सारे बल्ब। पुराने टाइम पे फिलामेंट वाले बल्ब हुआ करते थे, उनको इस तरह से जोड़ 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 करके सीरीज बना लेते थे। हमारे घर में तो सीरीज लगी है, वाह वाह। बेसिकली इट इज कॉम्बिनेशन, श्रेणी संयोजन। आजकल तो खैर तीन चार पांच वायर चलते हैं, अलग-अलग कलर के एलईडी वगैरह लगे होते हैं उसमें। अब तो सीरीज नहीं है, अब तो एक सिंपल डेकोरेटिव एक, अ, अरेंजमेंट है, पर पहले रियली में ये सीरीज ही होती थी। तो सीरीज कॉम्बिनेशन का मतलब होता है एंड टू एंड, एक तो एक बाद एक बाद एक बाद कनेक्टेड चले जाएंगे। जैसे दो रेजिस्टेंसेस हैं ए बी ए बी, ये हो गया सीरीज कॉम्बिनेशन, और अगर एंड टू एंड एक साथ कनेक्ट कर देंगे, this is called parallel combination.
सो, सबसे पहले हम देखेंगे रेजिस्टेंसेस इन सीरीज, मतलब ये वाला combination A B A dash B dash इस तरह से कनेक्ट होगा एक के बाद एक। सो, इसमें क्या है, जब करंट फ्लो होगी, धारा जब बहेगी तो धारा के रास्ते में ये रुकावट आएगी पहली, से दिस इज आर वन, फिर करंट चलेगी, फिर दूसरी रुकावट आ जाएगी। रेजिस्टेंस का मतलब होता है रुकावट, obstacle in the path of current. फिर आ जाएगी आर टू। तो करंट जब निकल के आ रही है, आप उससे पूछोगे कि भाई रास्ते में कितनी रुकावट थी, बोलेगी पहले आई आर वन फिर आई आर टू, दोनों को ऐड कर लो, R one plus R two. So three resistances connected, R one R two R three, add करते जाओ, मुसीबत है, रास्ते की रुकावटें हैं, ऐड करते जाओ। So very important formula in series combination, श्रेणी संयोजन में कुल प्रतिरोध कितना होगा यदि R one, R two, R three, R four, R five करते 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 N resistances are connected in series, the total resistance R is R one plus R two plus R three plus R four plus up to R N. रुकावटें सारी जुड़ जाएंगी। रेजिस्टेंस का रिवर्स क्या होता है? Conductance. What is R? R is one upon G. So R की जगह you can write effective conductance, total conductance of the circuit. R one की जगह लिखोगे one upon G one, R two is one upon G two, R three is one upon G three and up to one upon G N. Effective conductance, effective resistance of the circuit. अब मान लो कि सीरीज में खूब सारे रेजिस्टेंसेस कनेक्टेड हैं, आर वन, आर टू, और इक्वल वैल्यू है इनकी। Say this is R, this is R, this is R. So आपको फिर R plus R plus R हर बार नहीं करना है। R plus R plus R, what is it? It is three R. Four resistances connected हैं, four R. N resistances are connected in series having equal values. ऐसे रेजिस्टेंसेस जिनकी सबकी वैल्यू इक्वल है, सीरीज में जुड़े हैं, तो इफेक्टिव रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? N R. ओके, फिर जब करंट इनमें सेम है, सो वोल्टेज का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होने वाला है ये भी हम देख लेते हैं। से effective voltage connected is V volt, current चलेगी इट इज आई, यहां से निकलेगी इट इज आई, और वही करंट वही यहां से निकलेगी आई, और वही करंट निकलेगी यहां से आई, और यहां से निकल करके और फिर वापस आ जाएगी, और टोटल इज इस तरह से सर्कुलेट होगी। ऐसा समझ लो कि आपको एक जगह से दूसरे जगह पे जाना है और रास्ते में तीन पुल हैं, तीन ब्रिजेस हैं। अब जितने लोग चलेंगे पहले बिल, पहले ब्रिज से निकलेंगे, उतने ही दूसरे से निकलेंगे, उतने ही तीसरे से निकलेंगे। अगर रास्ते की रुकावट ज़्यादा है तो अपने आप ही लोग कम हो जाएंगे टोटल।
लेकिन जितने भी जाएँगे वो तीनों रेजिस्टेंसेस में सेम जाएँगे, बराबर। सो, इसमें करंट इज सेम, सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है सीरीज कॉम्बिनेशन में, current is same in all the resistances, सारे प्रतिरोधों में धारा समान बहती है। अब धारा समान बहती है तो वोल्टेज का क्या, वोल्टेज में ओम्स लॉ लगता है, V equal to I R. For second से मान लो इनका रेजिस्टेंस है R one, R two, R three, okay. For this V two, V two is what, I into R two, and for third it is what, it is V three, V three is equal to I into R three. Means current अगर सेम है तो वोल्टेज का ड्रॉप हर रेजिस्टेंस में जो होगा वो रेजिस्टेंस के प्रोपोर्शनल होगा। Potential drop across each resistance is directly proportional to R. More resistance, more voltage drop, more potential drop, less voltage, less potential drop. If you have to find out the ratio of the two potential drops, simply it is proportional to their resistances, directly proportional to their resistances, R1 by R2. सीधे सीधे आ जाएगा। अब अगर मान लो एक छोटा सा मैं ऐसा क्वेश्चन ले लेता हूं कि एक रेजिस्टेंस है 5 ओम, दूसरा रेजिस्टेंस है for example 10 ohm, what is the effective resistance in series? So 5 plus 10 add कर देना आप सीधे सीधे, what is it? It is 15 ohm. Three resistances when connected in series, कोई भी वैल्यू बोल दीजिए, जैसे for example 6 ohm, then, uh, 4 ohm, then 10 ohm, they are connected in series. So कुछ नहीं करना, ऐड कर दीजिए 6 plus 4 10 plus 10, total effective resistance of this is 20 ohm. ये सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया। फिर क्या पॉइंट है, n resistances of equal value R are connected in series, R is equal to N R. ये देखिए second point, in series combination current through each resistance is same, potential is distributed, voltage is distributed according to their resistances. Voltage का ड्रॉप रेजिस्टेंस के प्रोपोर्शनल होगा। Next is resistances in parallel, समानांतर संयोजन। When resistances are connected end to end, जब रेजिस्टेंस इस तरह से जुड़े हों कि एक रेजिस्टेंस का एक एंड दूसरे से, दूसरे का दूसरे से, तीसरे, इस तरह से अगर एंड टू एंड कनेक्टेड हो गए, so this effective resistance, this combination is called what? Parallel. Parallel combination. मतलब ये हुआ करंट अगर जाएगी सर्किट में तो यहां पे आकर के ये चौराहा टाइप का हो गया, एक तिराहा हो गया, यहां से भी जा सकती है कुछ करंट, कुछ करंट इधर से भी जा सकती है और कुछ करंट फिर इधर से भी जा सकती है। What is it? It is I three. So current को जाने के तीन रास्ते मिल रहे हैं, what? I one, I two, I three. एक जगह से दूसरे जगह तक जाने के तीन ब्रिजेस हैं, तीन रास्ते हैं, तीन ऑप्शंस हैं आपके पास में। यहां से भी जा सकते हैं दोस्त के घर, इधर से भी जा सकते हैं इसके घर, और एक लंबा रास्ता उधर से भी जा सकते हैं। अब हम कहां से जाएंगे? मेजॉरिटी ऑफ द ट्रैफिक कहां से गुजरेगी ये डिपेंड करेगा कि कौन सा रास्ता सबसे आसान है। When resistance is low, for example, current will be high. इस कॉम्बिनेशन में इस एंड से इस एंड तक वोल्टेज ड्रॉप तो सेम होगा, पोटेंशियल ड्रॉप इज सेम तीनों में। जैसे सीरीज में करंट सेम होती थी, voltage drop is directly proportional to resistance. Same way in parallel combination potential drop across each resistance is same, क्योंकि सबके end end to end same same points पर है। Current is proportional to, inversely proportional to their resistance. आपको बोलेंगे भाई ये जो दूसरा रास्ता है are to, ये थोड़ा सा टफ है, मुश्किल है, लेकिन ठीक है, तो कम लोग उधर से जाना पसंद करेंगे। और एक जो रास्ता है बड़ा लंबा भी है और उसकी रोड भी ठीक नहीं है, अरे साहब बड़ा रेजिस्टेंस है, वेरी डिफिकल्ट, टाइम भी बहुत लगेगा और उबड़ खाबड़ भी बहुत है, very less, very less traffic will prefer to, कुछ तो होते हैं वो तो जाएंगे वहां से, लेकिन बहुत कम जाएंगे, बहुत कम जाएंगे। So if resistance is more, current will be less. Parallel combination में ये एक हमारा एक फंडामेंटल कॉन्सेप्ट आ गया। ओके, करंट जो है वो सेम नहीं होगी, current is divided reciprocal to their resistances. समानांतर संयोजन में धारा प्रतिरोधों के मान के व्युत्क्रमानुपाती होती है। लेस रेजिस्टेंस मोर करंट, कम प्रतिरोध अधिक धारा, अधिक प्रतिरोध कम धारा, ये एक फंडामेंटल है इसका। पोटेंशियल सेम होता है। ओके, अब हमको इफेक्टिव रेजिस्टेंस अगर निकालना है इस कंडीशन में तो क्या करना पड़ेगा? What is current? Total current is what? I one plus I two plus I three. We have to just add the three. And according to Ohm's law, what is this? V is equal to I R. V कितना है? ये है V, इस, इस रेजिस्टेंस के क्रॉस कितना है V. So what is I one? I one is nothing, V by R one. For second resistance, the potential drop across its end is V. So what is the formula? V, इसके लिए ओम्स लॉ लगा लो, इसके लिए V is equal to I R. What is I two? V by R two, and for this it is V by R three. मैं तीन के लिए लेके चलता हूं। एंड what is, अगर इन तीनों का इफेक्टिव एक रेजिस्टेंस में मानता, इफेक्टिव एक रेजिस्टेंस अक्रॉस वोल्टेज V, ये वोल्टेज V इसके अक्रॉस ही लगा है सीधा, तो इसके लिए मैं लिख सकता था V is equal to I R सीधे सीधे। So what is I? I is equal to V by R. So V by R is V by R1 plus V by R2 plus V by R3. I can take V common and cancel out. V by R is equal to V common. Very simple. 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 upon R3. This is for three resistances. ये cancel. What is the formula? 1 by R is equal to 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3. Similarly, if n such resistances are connected in parallel, अगर इस तरीके के n resistances समानांतर में जोड़ दिए जाएंगे तो इफेक्टिव रेजिस्टेंस कितना होगा? 1 upon R, 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon, इस तरह से आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। What about conductance? चालकता के बारे में क्या बोलेंगे? 1 upon R is what? It is G. 1 upon R1, G1, G2, G3, इन सबको ऐड कर दिया जाएगा। अब अगर मान लीजिए इस तरह के n resistances कनेक्टेड हैं तो इफेक्टिव रेजिस्टेंस कितना होगा? मान लो दो रेजिस्टेंस हैं तो R1 plus 1 upon R2, take the LCM, it is R1 R2, cancel out, cross multiplication, it is R2 plus cross multiplication R1। इसको रिवर्स करना मत भूलना, हम इतने ही करके छोड़ देते हैं नहीं तो। What is effective resistances for two resistances R1 and R2? Very important, direct रट लेना इसको। तो ऊपर दोनों का प्रोडक्ट है, मल्टीप्लिकेशन है, नीचे दोनों का एडिशन है। ऊपर प्रोडक्ट है, नीचे सम है, P by S in parallel combination.